तो चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे आज के दिन के इस पहले Video की तरफ। तो जैसे कि टाइटल के ऊपर आपने पढ़ा होगा, जब भी मैं बोलता हूँ TCS को छोड़ो, विप्रो को छोड़ो या Infosys को छोड़ो, तो इसका मतलब ये नहीं कि उन कंपनियों को मैं ख़राब बोल रहा हूँ। और ऑब्वियस सी बात है, बोलूँगा भी तो आप कोई मानोगे भी नहीं और मानना भी नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि तीनों कंपनियाँ हमारे देश की एक पहचान है। अगर जब भी मैं बात करूँ टॉप तीन IT companies की, तो ऑब्वियस सी बात है TCS, Infosys एंड विप्रो उसमें हमेशा टॉप तीन में हमेशा आपको नज़र आएंगे आएंगे। और इन तीनों शेयर्स को लगातार मैं पिछले चार पाँच साल से आपके सामने कवर भी करते आ रहा हूँ और पहले भी कह रहा था, आज भी कह रहा हूँ और आगे भी कहूँगा। अगर आपको IT sector के किसी भी एक ही स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है तो ऑब्वियस सी बात है आपकी जो बाय डिफॉल्ट चॉइस है इन तीनों में से कोई ना कोई एक स्टॉक तो होना चाहिए। तीनों अगर पकड़ के रखोगे लॉन्ग टर्म के लिए आप लोगों के लिए अच्छा है, लॉन्ग टर्म की ग्रोथ को काफ़ी अच्छा खासा प्ले कर पाओगे। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं होता कि TCS, Infosys और विप्रो को छोड़ दे तो बाकी सारे के सारे शेयर कुछ काम के नहीं है या खराब है, बिल्कुल नहीं। पूरी इंडस्ट्री काफ़ी ज़बरदस्त है और इंडस्ट्री में छोटे मोटे मीडियम साइज के सारे प्लेयर्स आपको देखने को मिलेंगे और हमें प्ले करना है ग्रोथ के लिए। तो ये कंपनियां तो आगे बढ़ेगी बढ़ेगी, लेकिन जो कंपनियां अभी साइज में छोटी है ऑब्वियसली बात है वो भी समय के साथ स्लोली ही सही, लेकिन अपने आप में आने वाले समय में ग्रोथ होती हुई आपको देखने को मिलेगी। और उसी ग्रोथ के ऊपर अच्छी स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल कंपनी, वो छोटी होगी तो भी चलेगी, लेकिन कंपनी के बिजनेस में दम होना चाहिए, कंपनी प्रॉफिट मेकिंग होनी चाहिए। तो वैसी कंपनी आपको पिक करनी हमेशा पड़ती है लॉन्ग टर्म ग्रोथ में काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न्स का कॉन्ट्रीब्यूशन पाने के लिए। तो आज जो स्टॉक के बारे में बात करने वाला हूँ, कहने को तो ये ₹30 का स्टॉक है, पेनी स्टॉक आपको नजर आएगा, लेकिन कंपनी कंसिस्टेंट काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से ग्रो हो रही है, जो नंबर्स भी यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन उसके पहले आपको ये भी समझना होगा कि IT sector या टेक्नोलॉजी सेक्टर की जो डिमांड है हमारे देश में, हमारे मार्केट में, वो हमेशा से काफ़ी ऊपर की रही है। क्योंकि ऑब्वियस सी बात है टेक्नोलॉजी के बिना कोई भी देश आगे नहीं बढ़ सकता, ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ा ट्रुथ आपको नज़र आना ही चाहिए। और ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर इस इंडस्ट्री की बात करूँ तो one of the finest industry ना सिर्फ हमारे कंट्री की बल्कि पूरे दुनिया की आपको देखने को मिलेगी, जिसमें हमारे IT sector के बहुत सारी कंपनी का दबदबा भी आपको नजर आएगा। तो अगर कुछ रिपोर्ट्स यहाँ पर छोटे से आपको बताने की कोशिश करूँ फाइनेंशियल ईयर 2022 के हिसाब से, तो देखिए TCS, विप्रो और Infosys ना मेन पिलर से IT industry के, इनके अलावा इस इंडस्ट्री की ना इतनी बड़ी पहचान कभी बन पाती। तो इन तीनों स्टॉक को तो कभी भूलना भी नहीं चाहिए, क्योंकि जब भी बात आएगी इन तीनों स्टॉक की तो ऑब्वियस सी बात है बहुत सारे जो जॉब्स बोल सकते हो इस इंडस्ट्री में जो डेवलप हुए या बहुत सारे जॉब यहाँ पर अपॉर्चुनिटी की तरफ से यहाँ पर लोगों को मिले, तो उसमें नंबर का जो बोल सकते हो कॉन्ट्रीब्यूशन इन तीनों कंपनियों का हमेशा से काफ़ी अव्वल दर्जे का ही आपको देखने को मिला है। इतना ही नहीं, अगर मैं बात करूँ यहाँ पर ग्रोथ वाइज तो आप पढ़ सकते हो इंडिया का जो IT का बिजनेस है इसका जो सर्विस मार्केट यहाँ पर प्रोजेक्ट किया गया था लगभग 20 बिलियन यूएस डॉलर का, मिलियन नहीं बिलियन यूएस डॉलर का यहाँ पर किया गया था बाय 2000।
25। तो यहाँ से भी आपको इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री की ग्रोथ पोटेंशियल का अंदाजा हो जाना चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हो कि IT की स्पेंडिंग इंडिया में एक्सपेक्टेड थी इंक्रीज की जा रही थी लगभग 110 बिलियन यूएस डॉलर की इन 2023, और जो एस्टिमेट किया गया था वो नंबर था लगभग 82 बिलियन डॉलर का 2021 में। तो ये सब नंबर पढ़ने के बाद एक बात तो आपको समझ में आनी चाहिए, जो ग्रोइंग डिमांड और जो बहुत ही बड़ा एडवांटेज लॉन्ग टर्म में इस इंडस्ट्री को हमारे कंट्री में जो मिलता हुआ आपको नजर आ रहा है, बड़े से बड़े, मीडियम से मीडियम और छोटे से छोटी लेकिन अच्छे कंपनी के ऊपर आपका फोकस इन्वेस्टमेंट के लिहाज से होना ही चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर कंपनी का नाम, स्टॉक का नाम आपके स्क्रीन के सामने आ चुका है, जिसकी यहाँ पर हम बात करने वाले हैं। और अभी प्लीज़ Video छोड़कर मत जाना, क्योंकि कंपनी क्यों इतनी अच्छी है ये भी वन बाय वन सारा का सारा डेटा अभी हम इस Video के माध्यम से देखने वाले हैं। तो स्टॉक का नाम आप देख सकते हो, एवरन लिमिटेड कंपनी का नाम आपको नजर आ रहा है। हो सकता है मैं स्टॉक का नाम गलत तरीके से प्रोनाउंस कर रहा हूँ, या फिर आप देख सकते हो आप यहाँ पर, अ, ओवरऑल जो कंपनी का नाम है या स्टॉक का नाम है आपको भी यहाँ पर नजर आ ही रहा है। एनएसए का सिंबल भी आपको उसके नीचे देखने को मिल रहा है। फिलहाल बात करो स्टॉक की आठ फरवरी की, मतलब कल के दिन की मार्केट क्लोजिंग की, तो आप देख सकते हो तीस रुपये इकतीस रुपये के आसपास की क्लोजिंग आपको नजर आ रही थी। मार्केट में तो काफ़ी अच्छे खासी गिरावट थी, लेकिन स्टॉक लगभग फ्लैट निगेटिव मोमेंटम में क्लोज होता हुआ आपको नजर आ रहा था। इसका अगर आप लॉन्ग टर्म का पैटर्न जितना यहाँ पर अवेलेबल है एनएसए के पैटर्न्स के ऊपर, उसको एकदम सही तरीके से स्टडी करोगे तो आप देख सकते हो 2017 से लेकर अब तक का पैटर्न अवेलेबल है चार सौ बहत्तर परसेंट के आसपास के काफ़ी अच्छे खासे रिटर्न्स आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन मैं हमेशा बोलता हूँ रिटर्न्स को मत देखो, रिटर्न्स देखने के बाद सभी को स्टॉक अच्छे लगते हैं, लेकिन कंपनी के पैटर्न को, कंपनी के साइज को समझने की यहाँ पर हम कोशिश करेंगे। तो एकदम ध्यान से स्टॉक के चार्ट के पैटर्न को ऑब्जर्व करोगे तो सबसे पहला ये लो, उसके बाद ये लो और ये वाला लो। मैं हमेशा आपको बोलता हूँ प्राइस एक्शन को समझने की कोशिश करो, क्योंकि प्राइस एक्शन ना कंपनी के प्रॉफिट लॉस के नंबर बिना देखे, कंपनी के कुछ भी टेक्निकल नंबर बिना देखे आपको आसानी से इंडिकेशन दे सकता है कि स्टॉक ऊपर जाएगा या नीचे आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक में क्या मोमेंटम बन रहा था। स्टॉक यहाँ पर अपने लोस को प्रीवियस लो के कंपेयर में ऊपर की तरफ लगातार शिफ्ट करने में कामयाब हो रहा था। मतलब एक इंडिकेशन तो एकदम क्लियर था कि ये स्टॉक लगातार ऊपर जाने वाला स्टॉक यहाँ पर बनता हुआ हमें नजर आ रहा है। लेकिन ऊपर की तरफ क्या था, ये वाला हाई और ये वाला हाई स्टॉक का नीचे था, मतलब कहीं ना कहीं यहाँ से निगेटिव साइन था। लेकिन ये वाला high compare to this high एकदम सामने सामने, मतलब इक्वल हाई आपको नजर आ रहे हैं और नीचे की तरफ से लोज ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। मतलब क्या, मतलब मोमेंटम एक जोन में यहाँ पर बन रहा है। और इसका मतलब क्या निकल कर आता है, इसका मतलब ये निकल कर आता है जब तक इस लोअर लेवल के ऊपर लोअर लेवल स्टॉक बनाते जाएगा और जैसे ही इस हाई को स्टॉक निकालेगा ऊपर की तरफ ब्रेकआउट करेगा, स्टॉक में एक बहुत ही बड़ी ब्रेकआउट रैली भी हमें देखने को मिलेगी। इतना ही नहीं, ट्रेंड लाइन का एक बहुत ही बढ़िया ब्रेकआउट यहाँ पे होता हुआ आपको देखने को मिला है। आप देख सकते हो यहाँ से अगर आप एकदम सिंपल सी ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके बैठ जाओगे तो स्टॉक ने ये वाला हाई करने के बाद एक लो मारा, फिर एक हाई मारा, यहाँ पर क्रिएट कर दी थी। तो यहाँ पर एक क्लियर कट ट्रेंड लाइन हमें मिली और यहाँ से इसका ब्रेकआउट होने के बाद स्टॉक में एक स्मॉल साइज का वर्टिकल मोमेंटम भी हमें देखने को मिला, जो अक्सर ब्रेकआउट में स्टॉक में होता हुआ हमें देखने को मिलता ही है। अभी स्टॉक ने इस वाले टारगेट को यहाँ पर अचीव कर दिया है। अभी ऊपर की तरफ फोर्टी रुपीज़ का टारगेट आने वाले कुछ हफ्तों में, आने वाले कुछ महीनों में स्टॉक अचीव करने का पूरा पूरा ट्राई करेगा। लेकिन असली गेम तभी शुरू होगा जब स्टॉक 40 के ऊपर जाकर क्लोजिंग देना स्टार्ट करेगा। क्यों? क्योंकि भाई साहब ये हो जाएगा इसका मल्टी ईयर का ब्रेकआउट। तो ऑब्वियस सी बात है, जैसे ही फोर्टीज के ऊपर एरन लिमिटेड के स्टॉक की क्लोजिंग आना स्टार्ट हो जाएगी, इस स्टॉक की नई journey towards long term rally की इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में या इस पर्टिकुलर स्टॉक में आपको बनती हुई दिखाई देगी। तो डेफिनेटली इस स्टॉक के ऊपर अभी आप लोगों को हो सके तो फोकस लगाकर बैठना है। नीचे की तरफ के कुछ लेवल्स की बात करूँ तो आप देख सकते हो ट्वेंटी नाइन रुपीज़ के आसपास सपोर्ट है, ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ के आसपास सपोर्ट है और सबसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट आप देख सकते हो बीस रुपए से लेकर पच्चीस रुपए का जो एक बेस कुछ समय पहले, कुछ महीनों पहले स्टॉक ने बनाया था, वो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। अगर मार्केट में बहुत ही बड़ी गिरावट आने वाले समय में आपको देखने को मिली, हो सकता है अठारह रुपए से लेकर पच्चीस रुपए के बीच में ये स्टॉक आपको आता हुआ दिखाई दे। वो कहीं ना कहीं काफ़ी ज़बरदस्त और काफ़ी फेयर, वैसे भी फेयर प्राइस आपको स्टॉक की बाइंग करने के लिए लॉन्ग टर्म के लिए देखने को मिलती है। तो दोस्तों सिंपल सी बात है, IT sector का स्टॉक है तो इसके रिलेटेड कुछ सर्विस कंपनी अलग-अलग इंडस्ट्री को, अलग-अलग सेगमेंट को प्रोवाइड करते हुए आपको नजर आएगी। तो कौन सी कौन सी IT service ये कंपनी कौन से कौन से इंडस्ट्री को प्रोवाइड करती है वो भी आप पढ़ सकते हो। ये कंपनी कुछ सर्विस प्रोवाइड करती है, उसमें आपको देखने को मिलेगा कैश मैनेजमेंट सर्विस, उसके अलावा door step banking and pickup service ये भी आपको देखने को मिलेगा। CTS क्लियरिंग प्रोसेसिंग ये भी आपको इनके सर्विस में देखने को मिलेगा। मैनेजिंग कलेक्शन काउंटर्स आपको देखने को मिलेंगे। अकाउंट ओपनिंग फॉर्म प्रोसेसिंग जो बैंकिंग में आता है वो आपको देखने को मिलेगा। E stamping, certificate, fee collection, back office management, software development service और ऐसी बहुत सारी सर्विसेज जो IT sectors के अंडर आती है इस कंपनी की तरफ से आपको होती हुई नजर आएगी। अभी क्योंकि इनका सबसे बड़ा पार्टनर ज़्यादा करके आपको फाइनेंशियल कैटेगरी का नजर आएगा, तो इनके क्लाइंट्स या इनके पार्टनर्स भी कुछ उसी टाइप के आपको देखने को मिलेंगे। आप पढ़ सकते हो some of the brand enhancing partners of the company are ICICI bank, HDFC bank, IDI, IDBI bank, Citi bank, ऐसे बहुत सारे दिग्गज नाम यहाँ पर आपको नजर आ रहे हैं। इवन SBI, Adani, ITC ऐसे बहुत सारे बड़े-बड़े नाम आपको यहाँ पर क्लियर कट देखने को मिल भी रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और भी कुछ नंबर्स देख लेते हैं। मार्केट कैप की बात करें 385 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, मतलब ऑब्वियस सी बात है स्मॉल कैप में भी छोटी सी कंपनी आपको नजर आएगी जिसको आप माइक्रो कैप या नैनो कैप बोल सकते हो। तो देखिए पेनी स्टॉक है, कंपनी का साइज भी छोटा है, तो ऑब्वियस सी बात है रिस्क कैपेसिटी आपकी यहाँ पर होनी चाहिए अगर स्टॉक में निवेश करके चलना है तो, और निवेश भी उतना जितने का अगर नुकसान हो भी गया तो भी आपको यहाँ पर पैनिक होना नहीं चाहिए। एकदम बहुत बड़ा निवेश का कभी भी ऐसे स्टॉक में प्लान नहीं करना है। ओवरऑल कंपनी तो अब तक काफ़ी अच्छी नजर आ भी रही है। स्टॉक का पी लगभग 37 के आसपास का, इंडस्ट्री पी 39 के आसपास का, तो पी के हिसाब से स्टॉक अभी अंडर वैल्यू है ऐसा बोल सकते हो। आरओसी लगभग 12% के करीब का है, बुक वैल्यू नौ रुपये के करीब का, रिटर्न ऑन इक्विटी 9% का, डेप्ट टू इक्विटी 0.0 दो के आसपास का, मतलब कहीं ना कहीं कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, ऐसा अगर आप बोलोगे तो भी कुछ गलत नहीं है। उसके अलावा प्लेज परसेंटेज जीरो, मतलब प्रमोटर ने अपना एक भी शेयर गिरवी नहीं रखा, बहुत ही अच्छी बात है। टोटल असेट लगभग 133 करोड़ के आसपास का है। अगर मैं बात करूँ फेस वैल्यू की, दो का मतलब यहाँ पर स्टॉक स्प्लिट भी पॉसिबल है, हालांकि मुझे लगता नहीं कि अभी इतना जल्दी स्टॉक स्प्लिट का विचार कोई भी करेगा। उसके अलावा अर्निंग पर शेयर लगभग एक रुपये से हल्का कम देखने को मिलता है। तो अभी और आगे बढ़ते हैं और चेक कर लेते हैं इस कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस के नंबर, जो ऑब्वियस सी बात है काफ़ी इंपॉर्टेंट है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के हिसाब से कंपनी को थोड़ा बहुत जज करने के लिए। 2012 से लेके 2023 तक कंपनी का अगर परफॉर्मेंस देखोगे ज़बरदस्त है। छोटे साइज के कंपनी लेकिन लॉस मेकिंग नहीं, प्रॉफिट मेकिंग कंपनी आपको नजर आएगी। पहले कुछ सालों तक कंपनी सिर्फ और सिर्फ एक करोड़ के आसपास का प्रॉफिट कर रही थी। लगभग पाँच साल 2012 से लेकर 2016 कंपनी को लॉस नहीं था, लेकिन प्रॉफिट इंप्रूव भी नहीं हो रहा था, लेकिन लॉस भी नहीं था। कंपनी नंबर को सही तरीके से मेंटेन कर पा रही थी, जो कहीं ना कहीं छोटी साइज की कंपनी के लिए बहुत ही बड़ी और बहुत ही अच्छी बात है। उसके बाद 2017 में दो करोड़ का प्रॉफिट हो गया, उसके बाद पाँच करोड़ का प्रॉफिट, 2019 में एक करोड़ प्रॉफिट कम हो गया, लेकिन प्रॉफिट था कंपेयर टू प्रीवियस ईयर बस एक करोड़ का प्रॉफिट कम था। लेकिन उसके अगले तीन साल आप देख सकते हो कंपनी छः छः करोड़ का, उसके बाद आठ करोड़ का और पिछला फाइनेंशियल ईयर लगभग नाइन करोड़ का प्रॉफिट पोस्ट करने में कामयाब हो चुकी थी। और अभी ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ का नंबर हमें इंडिकेशन क्या दे रहा है कि कंपनी एक और स्टेप आगे बढ़ के इस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर खत्म होते होते हो सकता है रिकॉर्ड ब्रेकिंग दस करोड़ के आसपास का प्रॉफिट पोस्ट करते हुए हमें दिखाई दे। तो देखिए एकदम क्लियर सी बात है, कंपनी के बिजनेस में दम है और कंपनी उसका पूरा का पूरा बोल सकते हो प्रूफ अपने प्रॉफिट ईयर बाय ईयर काफ़ी अच्छा खासा ग्रो करके दिखा भी रही है। तो एक बहुत ही बढ़िया छोटी लेकिन दमदार प्रॉफिट ग्रोइंग कंपनी हमें देखने को मिल रही है। कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न एकदम ध्यान से अगर हम ऑब्जर्व करें तो ये क्वार्टर बाय क्वार्टर का शेयर होल्डिंग पैटर्न मैं आपको बता रहा हूँ। प्रमोटर्स की होल्डिंग आप देख सकते हो दिसंबर 2023 के हिसाब से 72% से हल्की सी ऊपर आपको नजर आएगी और पब्लिक होल्डिंग लगभग 28% के आसपास की नजर आएगी। बहुत सारे जो होते हैं ना छोटे साइज के कंपनी, उनमें एफएस और डीएस ज़्यादा करके आपको नजर नहीं आते, तो यहाँ पर भी आपको नजर नहीं आ रहे। लेकिन फिर भी जितना भी डेटा अब तक इस कंपनी का हमने देखा है, ऑब्वियस सी बात है किधर भी कहीं पर भी कुछ भी प्रॉब्लम कंपनी का नजर नहीं आ रहा। कंपनी का बिजनेस अच्छा है, company profit growing company, company के फाइनेंशियल अच्छे है, फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रांग नजर आ रही है, टेक्निकली भी काफ़ी स्ट्रांग नजर आ रही है, चार्ट वाइज भी काफ़ी स्ट्रांग नजर आ रही है और ऊपर से IT sector जैसे ग्रोइंग सेक्टर की कंपनी ये हमें देखने को मिल रही है। तो I think अभी आई आप लोग भी सहमत हो चुके होंगे कि स्टॉक के ऊपर बाइंग करना या सेलिंग करना वो तो बात की बात, लेकिन नज़र रखना तो ऐसे बहुत ही बढ़िया स्टॉक के ऊपर रखना तो बनता है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों या शेयर करें। पहली बार चैनल पर आए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना और कोई भी स्टॉक में निवेश करने से पहले खुद की स्टडी रिसर्च जरूर करें, फाइनेंशियल एडवाइजर की भी सलाह जरूर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।